Hello hello hello, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक American author, short story writer O Henry की लिखी हुई शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है the last leaf. गाइस, ये स्टोरी मेरी पर्सनली भी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। o henry एक ऐसे राइटर थे जो काफ़ी गहरी बातें कह जाया करते थे। तो ये जो वर्क है उनका 1907 में लिखा गया था, the last leaf 1907 में पब्लिश किया गया था। न्यूयॉर्क में इनको लिखा गया था। तो जितना अच्छे से हो सके उतने अच्छे तरीके से मैं इसको डिस्कस करूंगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, एंड तक इसको ज़रूर देखिएगा। तो स्टोरी स्टार्ट करते हैं। न्यूयॉर्क सिटी में एक ग्रीनविच विलेज नाम की एक जगह से। ये एक बोहेमियन नेबरहुड का इलाका है। ट्वेंटिथ सेंचुरी की शुरुआती टाइम है और इस इलाके में बहुत ही उलझन सी है, पेचीदा माहौल है। यहाँ के जो रास्ते हैं वो जलेबियों की तरह घूमे हुए हैं। गलियों में, मोहल्लों में एकदम रास्ता घुमावदार है और आर्टिस्ट लोगों के लिए एकदम सही एनवायरनमेंट है यहाँ पे। ऐसे आर्टिस्ट जो पेंटिंग वगैरह बनाते हैं, क्योंकि टैक्स कलेक्टेड आर्टिस्ट इस एरिया में कभी आते नहीं। जो टैक्स कलेक्ट करते हैं उनको यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होती है नेविगेट करने के लिए यहाँ पे, तो वो लोग यहाँ पे जनरली नहीं आया करते हैं। यहाँ पे जो गरीब आर्टिस्ट हुआ करते थे बस वो लोग आते थे, क्योंकि वो लोग ये एरिया अफोर्ड कर पाते हैं और उन लोगों के लिए ये जगह बिल्कुल जन्नत की तरह है। अब इस कहानी में दो लड़कियां हैं, सू और जॉन्सी। ये दोनों यंग आर्टिस्ट गर्ल्स हैं। इन दोनों की एक रेस्टोरेंट में मुलाकात होती है। इन दोनों का आर्ट को लेकर टेस्ट भी सेम होता है। ये दोनों लड़कियां आपस में मिलकर ये तय करती हैं कि ये दोनों अब एक दूसरे के साथ ही रहेंगी और साथ में ही मिलकर अपना काम आगे करेंगी। अपने एक सस्ते से स्टूडियो में ये दोनों एक साथ रहने लगती हैं। एक top of run down apartment की बिल्डिंग में ये लोग रहते हैं और उसमें वो लोग एक रूम लेते हैं सस्ता सा और उसमें अपना एक स्टूडियो बना रखा है उन लोगों ने। अब क्या था, फ्रेंड्स हैं तो स्टोरी में तो ट्विस्ट आता ही रहता है और यहाँ पे भी एक ट्विस्ट आ गया। सर्दियों का मौसम था। इस टाउन में एक स्ट्रेंजर का आना हुआ और इस स्ट्रेंजर का नाम था मिस्टर निमोनिया। मिस्टर निमोनिया यानी निमोनिया नाम की बीमारी ने दस्तक दे दी और पूरा शहर बीमार हो गया निमोनिया से। जब सारे जगह पे ये निमोनिया फैल ही रही थी तो उसे यहाँ भी तो आना था। इन दोनों लड़कियों में से जो जॉन्सी थी उसे भी निमोनिया हो गया।
और ये बीमारी इतनी खतरनाक होती थी कि मरने की हालत हो जाती थी और कभी-कभी तो हम इतने ज़्यादा बीमार हो जाते थे कि मर भी जाते थे इस बीमारी के कारण। निमोनिया बहुत ही ख़राब बीमारी होती थी, ठीक है। तो अब डॉक्टर को बुलवाया गया चेकअप के लिए। चेकअप हुआ, उसके बाद डॉक्टर ने इसकी फ्रेंड सू से बोला कि तुम्हारी फ्रेंड जॉन्सी की हालत बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल है, इस बीमारी ने इसे बहुत बुरी तरीके से जकड़ लिया है और सीधा-सीधा कहूँ तो टेन परसेंट ही चांस है इसके बचने के, लेकिन अगर ये जीना चाहे तो कुछ सुधार हो सकता है। एक बात मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी कि अगर इंसान हैप्पी होता है, वो खुश होता है, अगर वो लाइफ में आगे भी सरवाइव करना चाहता है तो वो बीमारी चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, वो उससे जीत लेता है। उस बीमारी में भी वो खुद को आगे मतलब हर चीज़ से फ्रीडम करवा पाता है। लेकिन अगर इंसान अपसेट होता है, वो लाइफ से बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब्ड होता है, जीना नहीं चाहता है, तो डॉक्टर कितनी भी अच्छी दवाई दे दे, आप कभी भी सही नहीं हो सकते हैं। तो कहानी में हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये बात तो तुम भी जानती हो कि डिप्रेशन निमोनिया से भी खतरनाक होता है। डिप्रेशन इंसान को वैसे ही मार देता है, अगर वो जीना ही नहीं चाहेगी तो बताओ कैसे वो सही और स्वस्थ हो पाएगी। मैं कितनी भी अच्छी दवाइयाँ दे दूं, दवाइयाँ कभी भी असर नहीं करेगी उस पर और ना ये कभी ठीक हो पाएगी। डॉक्टर उससे एक सवाल पूछता है कि क्या इसका कोई डिप्रेशन है, मतलब डिप्रेशन का कोई रीज़न है क्या, और क्या तुम जानती हो कि कौन सी चीज़ के कारण ये इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड रहती है, कुछ पता है तो बताओ। तो इस बात पे सू ये कहती है कि ये बे ऑफ निपल्स की पेंटिंग बनाना चाहती थी, ये इसका एम्बिशन था और इसका एम्बिशन पूरा नहीं हो पाया, शायद हो सकता है इसी की वजह से वो डिप्रेस्ड हो। फिर डॉक्टर ये पूछता है कि मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूँ कि आदमी से रिलेटेड कोई टेंशन है क्या, या फिर किसी से कोई अफेयर वगैरह इसका अगर किसी लाइफ में हो तो फिर कुछ बताओ अगर ऐसा है तो। तो इस बात पे शू बहुत ही ज़्यादा श्योर है कि ये कहती है कि नहीं नहीं, ऐसी कोई भी बात नहीं है, मैं इसे बहुत अच्छी तरीके से जानती हूँ, ऐसी कोई भी बात नहीं है, ऐसी किसी भी चक्कर में ये फंसी हुई नहीं है। तो डॉक्टर ये बोलता है कि फिर मैं क्या कर सकता हूँ बताओ, देखो दुआ करो भगवान से, हो सकता है सू सही हो जाए। अब सू क्या करती, वो भी परेशान थी और वो जॉन्सी के पास जाकर बैठ जाती है।
सू अपनी बीमार फ्रेंड के पास बैठकर अपनी मैगजीन का इलस्ट्रेशन तैयार करने लगती है, अपना काम करने लगती है वो। तभी जॉन्सी खिड़की के बाहर देखती है, पेड़ों से पत्ते झड़ रहे थे एक एक करके। ये जॉन्सी उन झड़ते हुए पत्तों को गिनती है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे कर कर के वो गिनती आगे बढ़ाती है कि कैसे पेड़ों के पत्ते धीरे धीरे करके खाली हो रहे हैं। और उसके दिमाग में पता नहीं कहाँ से और कहाँ से ऐसी बातें चल के आ रही थी कि जब इस पेड़ का आखिरी पत्ता, last leaf भी गिर जाएगा तो उसकी ज़िंदगी भी ख़त्म हो जाएगी। तो उसकी फ्रेंड सू इस बात पर ये बोलती है कि जॉन्सी, तुम इतनी सिली बातें मत करो, डॉक्टर ने भी बोला है कि तुम्हारे रिकवरी के चांसेस 90% है, 90% श्योर है कि तुम बच जाओगी, पागल मत बनो, डॉक्टर से बड़ी तो नहीं हो तुम। सू यहाँ पर झूठ बोलती है, बट अपनी फ्रेंड को बचाने के लिए वो झूठ बोलती है। डॉक्टर ने तो ये बोला था कि 10% ही चांस है उसके बचने के, तो वो झूठ इसलिए बोल रही है ताकि वो अपनी दोस्त को जीने की कुछ उम्मीद जगा सके उसके अंदर। जैसे ही मेरी मैगजीन का इलस्ट्रेशन ठीक हो जाएगा, हम दोनों के लिए मैं खाना लेकर आऊँगी, वाइन लेकर आऊँगी। और वो हर तरीके से ये कोशिश करती है कि अपनी फ्रेंड जॉन्सी को चेयर अप कर सके, लेकिन जॉन्सी का कोई खास रिस्पॉन्स नहीं होता है उसकी तरफ। जॉन्सी ये कहती है कि इन पत्तों की तरह अपनी पकड़ एक दिन खो दूंगी। जिंदगी के पेड़ से पकड़ खोकर लहराती हुई पुअर टाइड लीव्स की तरह ज़मीन पर गिर जाऊंगी। अब मेरे सामने कोई अगर ऐसी बातें करेगा तो हिम्मत तो टूट ही जाती है। ये क्या करती कि इनके नीचे वाले रूम में एक आदमी रहता है, वो एक बूढ़ा आर्टिस्ट है, अल्कोहलिक है, अनसक्सेसफुल आर्टिस्ट है, जिसका नाम है बहरमैन। वो इस गांव में पेंटिंग बनाकर बहुत ही कम पैसे कमाता है अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए। इसने पूरी लाइफ में एक मास्टरपीस बनाने की कोशिश की है, लेकिन उसमें भी वो फेल रहा। एक भी मास्टरपीस अपनी लाइफ में बना नहीं सका अपने मास्टरपीस के अंदर। सू इसके पास अपने किसी काम के लिए जाती है तो वो जॉन्सी के बारे में उसको सब कुछ बताती है कि जॉन्सी किस तरीके से पत्तों के गिरने से उम्मीदें खो रही है और last leaf जब गिर जाएगा तो वो भी मर जाएगी, ऐसी बेवकूफ़ों वाली बातें वो कर रही है। तो बहरमैन बोलता है, क्या बेवकूफ़ी है ये, दोस्तों, अगर उस रात जॉन्सी तो सो जाती है और सू अपना काम करने लगती है, मैगजीन के इलस्ट्रेशन का काम करने लगती है वो, तो इस काम में वो बिजी रहती है। उस रात को पेड़ पर कुछ ही पत्तियां बाकी थी, तो जॉन्सी ये सोचकर सो जाती है कि आज रात ये आखिरी पत्ती भी इस पेड़ से गिर जाएगी। तो रात को एक बहुत ही खतरनाक तूफान आता है, बहुत खतरनाक तूफान आता है। सुबह जब जॉन्सी वापस उठती है तो सू को बोलकर वो कहती है कि खिड़की के पर्दे जो हैं वो हटा दो। पेड़ पूरा साफ, सारी पत्ती झड़ चुकी थी, बस एक आखिरी पत्ती बची बची थी जो अब उस पेड़ पर लगी हुई थी, जैसे वो पत्ती उस पेड़ को छोड़ना ही नहीं चाहती थी। जॉन्सी बहुत ही ज़्यादा हैरान थी, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो ताजुब में थी और श्योर थी कि आज रात तो ये पत्ती गिर ही जाएगी और जब ये गिर जाएगी तो इसके साथ साथ मेरी भी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, मैं भी मर जाऊंगी। सो उसको एक बार फिर बोलती है कि पागल मत बनो, एक बार फिर से सोच लो कि तुम क्या बोल रही हो। लेकिन जॉन्सी एकदम साइलेंट रहती है, उसकी बात का कोई जवाब ही नहीं देती। नैरेटर हमको यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहा है कि इस सीन के साथ में जो डेथ की, तो किस तरीके से हम अकेले ही फेस डेथ, जो जब भी डेथ आता है तो उस डेथ को हमें अकेले ही फेस करना पड़ता है। जॉन्सी का डिप्रेशन धीरे धीरे करके बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जा रहा था और अब एक रात और गुजर गई। वही हवाएं चली, बारिश भी हुई, लेकिन मजाल है कोई चीज़ उस आखिरी पत्ते को टस से मस भी कर दे। जॉन्सी इस चीज़ को देख के सरप्राइज थी। वो उठकर बेड पे बैठ गई। उसने सोप मंगवाया, एक मिरर मंगवाया और इस चीज़ को रिमार्क करती है कि कुछ तो है इस last leaf के last leaf में जो इसको गिरने से रोक रहा है। थोड़ा टाइम और गुजर गया। जॉन्सी अपने एम्बिशन का जो पेंटिंग था बे ऑफ निपल, उसको वो बनाने लगती है, उस मिशन में वो लग जाती है। कहने का मतलब ये है कि अब जॉन्सी के तबीयत में सुधार आ रहा था। डॉक्टर भी आया, उसने ये कहा कि अब इसके बचने के, रिकवर होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ चुके हैं। डॉक्टर ने फिर ये बताया कि तुम्हारा जो पड़ोसी है जो नीचे रहता है, वो ओल्ड अल्कोहलिक बहरमैन, उसको भी निमोनिया हो गया है, उसको हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ा। तो उसको हॉस्पिटल ले गए थे हम लोग रात में। नेक्स्ट डे बैड न्यूज़ ये आई कि वो बेचारा निमोनिया के कारण सरवाइव नहीं कर सका, आई I mean mean, वो गुजर गया। चौकीदार को उसके रूम में वो बीमार सा मिला था, कपड़ों पर कुछ बर्फ या पानी टाइप का कुछ लगा हुआ था। इससे पहचाना ये गया कि शायद वो रात में तूफान में बाहर गया था।
और उसके रूम में एक लैडर यानी सीढ़ी मिली थी और पेंटिंग का कुछ सामान मिला। शायद वो कुछ पेंटिंग का काम करने गया था उस तूफानी रात में। एक्चुअली वो सीढ़ी से चढ़कर आया और जॉन्सी के खिड़की के सामने एक पत्ते का इमेज बनाया उसने। अपनी पेंटिंग की सामने से इतनी अच्छी उसने पेंटिंग बनाई, इतनी अच्छी उसने पेंटिंग बनाई कि वो पेंटिंग बिल्कुल रियल इमेज की तरह बनी। कोई पहचान ही नहीं पाया कि वो पेंटिंग है, वो रियल नहीं है। तभी जॉन्सी को ताजुब हुआ था कि ये अकेली पत्ती कैसे बच गई। तूफान आया था, सारी पत्ती झड़ गई, लेकिन ये आखिरी पत्ती कैसे बच गई? वो पत्ती नहीं थी बल्कि पेंटिंग थी, या फिर ऐसा कहो कि ये पेंटिंग नहीं, एक उम्मीद थी जिसने जॉन्सी को जिंदा रखा था। और फाइनली मरने से पहले ये सू बोलती है जॉन्सी से कि मरने से पहले बेहरमैन अपना मास्टरपीस बना गए जिससे किसी का जान बच गया। बेहरमैन ने अपने लाइफ में आज तक कोई मास्टरपीस नहीं बनाई, लेकिन मरते मरते उन्होंने एक ऐसा मास्टरपीस बनाया जिससे उन्होंने किसी की जान बचा ली। So our story is over now and thank you for watching my video. फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।